Bihar में जाति जनगणना रिपोर्ट जारी होने के बाद अब सरकार ने आर्थिक आधार पर की गई जनगणना रिपोर्ट भी अब सार्वजनिक कर दी है और इससे साफ साफ पता चल गया है कि किस जाति में कितने प्रतिशत गरीब लोग हैं, उनकी संख्या क्या है। और जिस तरह जाति जनगणना रिपोर्ट जारी होने के बाद कुछ जातियों को बढ़ा चढ़ा कर दिखाया गया था और ये आरोप लगा था सरकार पर कि दरअसल यादव को और मुसलमानों की संख्या को बढ़ाकर दिखाया गया है, जिससे लोग चौंक गए थे। और ठीक उसी प्रकार से जो आर्थिक जनगणना रिपोर्ट जारी सरकार ने किया है उससे भी लोग चौंक गए हैं। और हम इस रिपोर्ट में आपको बताने जा रहे हैं कि किस जाति के पास कितना पैसा है, किस जाति में कितनी गरीबी है। और सबसे ज़्यादा तो हैरान कर देने वाला, चौंका देने वाला दो जाति सामने आई है, जिसमें Bhumihar और यादव है। और इन जातियों में कितनी गरीबी है, कितनी अमीरी है, ये जानकर आप हैरान रह जाएंगे। इस 8 से 10 मिनट की रिपोर्ट में हम तमाम बातें आपको बताने जा रहे हैं। हालांकि ये रिपोर्ट थोड़ी लंबी हो जाएगी क्योंकि इसमें हम सभी जातियों के आंकड़ों के बारे में आपको बताने जा रहे हैं। वहीं आप ये भी जानना चाहते होंगे कि आखिर जा आर्थिक जनगणना रिपोर्ट जो जारी की गई है उसमें गरीबी का आधार क्या रखा गया है, आखिर किन लोगों को किस स्तर पर गरीब रखा गया है, उनका आधार क्या है, वो भी तमाम बातें इस रिपोर्ट में हम बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खबरों से अपडेट रहने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सहृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर। दरअसल सरकार ने आर्थिक आधार पर जनगणना रिपोर्ट जारी कर दी है। सभी जातियों के बारे में इस रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं। लेकिन सबसे पहला सवाल आपके मन में ये उठ रहा होगा कि आखिर किन लोगों को गरीब माना गया है, यानी कि उनके आधार क्या बनाया गया है। तो आपको बताते चले कि जिन लोगों की भी आय, जिस व्यक्ति की भी आय छः हजार रुपये से, यानी छः हजार रुपये से कम है, उन लोगों को गरीब की श्रेणी में रखा गया है। और जिन लोगों की आय छः हजार से ऊपर है उनको अमीर की श्रेणी में रखा गया है। ये सरकार का पैमाना है। अब आप ये जान लीजिए कि दरअसल पिछड़ा वर्ग में जो है, सबसे पहले हम आपको कैटेगरी वाइज आर्थिक जनगणना रिपोर्ट बताने जा रहे हैं। अगर सवर्णों की अगर बात की जाए तो प्रदेश में सवर्ण वर्ण सवर्णों की कुल परिवारों की संख्या जो है तैंतालीस हजार अट्ठाईस हजार दो सौ बिरासी है। इनमें से पच्चीस दशमलव जीरो नौ प्रतिशत यानी कि दस लाख पचासी हजार नौ सौ तेरह परिवार गरीब है, यानी कि सवर्णों में पच्चीस दशमलव जीरो नाइन प्रतिशत लोग जो हैं गरीब है। उसी तरीके से बैकवर्ड क्लास यानी कि पिछड़ा वर्ग की अगर बात की जाए तो पिछड़ा वर्ग के कुल परिवारों की आबादी जो है, जनसंख्या जो है चौहत्तर लाख तिहत्तर हजार पाँच सौ उनतीस है और इनमें से तैंतीस दशमलव सोलह प्रतिशत जो हैं वो गरीब हैं। उसी तरीके से अत्यंत पिछड़ा वर्ग की अगर बात की जाए तो कुल अंठानवे लाख चौरासी हजार नौ सौ चार परिवार हैं, इनमें से तैंतीस दशमलव अंठावन प्रतिशत परिवार गरीब हैं और गरीब की संख्या तैंतीस लाख उन्नीस हजार पाँच सौ नौ है। उसी तरीके से अगर शेड्यूल कास्ट यानी कि अनुसूचित जाति की अगर बात की जाए तो इनके परिवारों की कुल जनसंख्या Bihar में आबादी चौवन लाख बहत्तर हजार चौबीस है और इनमें से तेईस तेईस लाख उनचास हजार एक सौ ग्यारह परिवार यानी कि बयालीस दशमलव तिरानवे प्रतिशत अनुसूचित जाति में गरीब लोगों की संख्या है। उसी तरीके से अगर अदर कास्ट की बात की जाए तो अन्य जातियों के परिवारों की कुल जनसंख्या उनचालीस हजार नौ सौ तिरपन है, इनमें से नौ हजार चार सौ चौहत्तर गरीब परिवार हैं, यानी कि इनकी संख्या तेईस दशमलव बहत्तर प्रतिशत है। अगर हम आपको आगे सभी जातियों का भी बताने जा रहे हैं, इसमें अगर बात अगर किया जाए तो Bihar में सभी जातियों के परिवारों की कुल संख्या दो करोड़ छिहत्तर लाख अड़सठ हजार नौ सौ तीस है और इनमें से कुल गरीब परिवारों की संख्या चौरानवे लाख बयालीस हजार सात सौ छियासी है। यह सभी समाज के कुल परिवारों की संख्या का चौंतीस दशमलव तेरह फीसदी है। वहीं अगर बात किया जाए कि दरअसल इनको छः हजार रुपये से कम वालों की जो जनसंख्या है उसका भी प्रतिशत आपने जान लिया। उसके बाद हम आपको बताने जा रहे हैं कि जिनकी इनकम छः हजार रुपये से लेकर के दस हजार रुपये तक की जिनकी मासिक आय है उनकी संख्या की अगर बात की जाए तो इक्यासी लाख इक्यानवे हजार तीन सौ नब्बे वैसे लोग हैं जिनकी इनकम छः हजार से दस हजार के करीब है। वहीं दस हजार रुपये से बीस हजार रुपये तक मासिक आय वालों की संख्या उनचास लाख संतानवे हजार एक सौ बयालीस है, जिनकी इनकम दस हजार रुपये से लेकर बीस हजार रुपये के करीब है। वहीं राज्य में बीस हजार से लेकर पचास हजार तक मासिक कमाने वालों की संख्या की अगर बात की जाए तो सत्ताईस लाख बीस हजार आठ सौ सत्तर इनकी जनसंख्या है, जिनकी इनकम बीस हजार से पचास हजार के बीच है। वहीं प्रदेश में कुछ ऐसे परिवार भी हैं जिन्होंने अपनी आय की जानकारी सार्वजनिक नहीं की है, यानी कि उन्होंने अपने आय का बताने से मना कर दिया कि उनकी मासिक इनकम कितनी है और ऐसे परिवारों की संख्या बारह लाख सैंतीस हजार दो सौ छिहत्तर है, यानी कि यह कुल जनसंख्या का चार दशमलव सैंतालीस प्रतिशत है। यानी कि Bihar के चार दशमलव सैंतालीस प्रतिशत लोगों ने अपनी इनकम बताने से सरकार को मना कर दिया। वहीं Bihar में अगर सबसे ज़्यादा अगर स्वर्णों की अगर बात की जाए तो स्वर्णों में सबसे ज़्यादा गरीब कौन है, तो आपको बताते चले कि यह आंकड़ा काफ़ी चौंका देने वाला है कि Bihar में सवर्णों में Bhumihar एक ऐसी जाति है जिसकी इनकम सबसे कम है और अगर सवर्णों में अगर सबसे ज़्यादा इनकम की बात की जाए तो कास्ट की बताई गई है। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल जो मुसलमान में जो स्वर्ण आते हैं, जैसे कि शेख ब्राह्मण, राजपूत, पठान, खान, सैयद और फिर कायस्थ, ये सब जो लोग हैं इनको सवर्णों की श्रेणी में रखा गया है। वहीं शेख की संख्या दस लाख अड़तीस हज़ार आठ सौ अट्ठासी है, इसमें पच्चीस दशमलव चौरासी प्रतिशत गरीब हैं। वहीं ब्राह्मण परिवार की कुल संख्या Bihar में दस लाख छिहत्तर हज़ार पाँच सौ तिरसठ है, इसमें से पच्चीस दशमलव बत्तीस प्रतिशत जो है ब्राह्मण वो गरीब की श्रेणी में इनको रखा गया है। और राजपूत की संख्या वहीं Bihar में नौ लाख तिरपन हज़ार सात सौ चौरासी है, जिनमें से चौबीस दशमलव नवासी प्रतिशत जो है राजपूत गरीब की श्रेणी में इनको रखा गया है, जिनकी इनकम छः हज़ार से कम है। वहीं अगर पठान की अगर बात की जाए मुसलमान में जो कि स्वर्ण में आते हैं, तो इनके परिवार में प्रदेश में संख्या एक लाख नवासी हज़ार सात सौ सतहत्तर है और इनमें से बाईस दशमलव बीस प्रतिशत पठान जो है उनकी इनकम छः हज़ार से कम है, यानी कि गरीबों की श्रेणी में रखा गया है। वहीं कायस्थों की जनसंख्या की बात की जाए तो Bihar में कायस्थों की जनसंख्या मात्र एक लाख सत्तर हज़ार नौ सौ पचासी है, जिसमें से तेरह दशमलव तिरासी फीसदी जो प्रतिशत जो है कायस्थ गरीब है। वहीं बात की जाए Bihar की तेरह करोड़ सात लाख की आबादी में तीन दशमलव पचास प्रतिशत लोग दूसरे राज्यों में काम कर रहे हैं। विदेश में काम करने वालों की संख्या जीरो दशमलव सत्रह प्रतिशत है। लेकिन अब इस पर सवाल उठ रहा है कि दरअसल बताया जाता है कि Bihar के चार करोड़ से ज़्यादा लोग Bihar से बाहर जाकर के मजदूरी कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, लेकिन इस आंकड़े में ऐसा लोग आरोप लगा रहे हैं कि छेड़छाड़ किया गया है। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल तेरह करोड़ की कुल आबादी में पाँच लाख बावन हजार जो है छात्र छात्राएं दूसरे राज्यों में पढ़ने के लिए गए हैं। वहीं Bihar के तेईस हजार सात सौ अड़तीस जो है छात्र विदेश में पढ़ रहे हैं। ये आर्थिक जनगणना की रिपोर्ट जो है वो अभी आपने समझ लिया। अब हम आपको आगे बताने जा रहे हैं कि आखिर जाति वाइज की किस जाति में कितने प्रतिशत गरीब लोग हैं, और ये आंकड़ा सबसे पहले हैरान कर देगा कि आपको बताते चले कि Bihar में सबसे ज़्यादा यादवों की जनसंख्या बताई गई थी और इसके बाद काफ़ी यादव बवाल मचाए हुए थे कि जितनी जिसकी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी। तो आपको बताते चले कि यादवों में Bihar में सबसे ज़्यादा अगर गरीबी की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा गरीबी मुसहर जाति में है और उसके बाद अगर बात की जाए तो सबसे ज़्यादा गरीबी यादव जाति में है, जिस जाति से लालू प्रसाद यादव, Tejashwi Yadav आते हैं और जो जाति Bihar में अपने आप को बहुत बड़ा बादशाह करती है, जिसकी चौदह प्रतिशत लगभग आबादी है, उसमें पैंतीस प्रतिशत जो है यादव गरीब है, यानी कि इनकी इनकम छः हज़ार से कम है। वहीं अगर बात की जाए, अगर क्रमवार अगर जातियों की बात की जाए तो आपको बताते चले, दरअसल जातिवार जनगणना के बाद आर्थिक सर्वे की रिपोर्ट भी सरकार ने विधानसभा में पेश कर दी और इसमें रिपोर्ट में सबसे ज़्यादा गरीबों की संख्या Bhumihar जाति में है, जहां सत्ताईस दशमलव अंठावन प्रतिशत Bhumihar गरीब बताए जा रहे हैं, यानी कि सत्ताईस दशमलव अंठावन प्रतिशत जो है भूमिहारों की आबादी में छः हज़ार से कम की इनकम है। इसके अलावा अगर पिछड़ों की अगर बात करें तो पैंतीस फीसदी के संख्या के साथ यादव बिरादरी में गरीबी है, यानी कि जिसकी Bihar में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है उस यादव जाति में पैंतीस प्रतिशत यादव जो है गरीब लोग हैं। वहीं आपको बताते चले कि कुशवाहा समाज में चौंतीस फीसदी जो है गरीब लोग हैं, यानी कि उनकी इनकम छः हज़ार से कम है। वहीं कुर्मियों की बात की जाए तो उनतीस प्रतिशत जो है कुर्मी में गरीब लोग हैं जिनकी, और अगर सबसे ज़्यादा अगर बात की जाए कि सबसे ज़्यादा गरीबी तो वो मुसहर जाति में है। वहीं पिछड़ों में सबसे ज़्यादा गरीब जो हैं नाई यानी कि हज्जाम हैं, जिनकी अड़तीस फीसदी की आबादी की इनकम छः हज़ार रुपये से कम है। वहीं आपको रिपोर्ट के मुताबिक अत्यंत पिछड़ा वर्ग में तैंतीस दशमलव अंठावन फीसदी गरीब परिवार है। अनुसूचित जाति में बयालीस दशमलव तिरानवे प्रतिशत गरीब परिवार है। अनुसूचित जनजाति में बयालीस दशमलव सत्तर प्रतिशत गरीब परिवार हैं और दलदल में फंसे हुए हैं। वहीं राज्य में सबसे ज़्यादा गरीब जो हैं मुसहर जाति में हैं। इस जाति में चौवन प्रतिशत जो मुसहर जो हैं वो गरीबों की श्रेणी में आते हैं, यानी कि इनकी आबादी में चौ चौवन प्रतिशत जो है वो जनसंख्या में वो आप कह सकते हैं कि छः हज़ार से कम की इनकम है। वहीं अगर सबसे ज़्यादा गरीब जो है सो आपको हमने बता दिया। दूसरे नंबर पर अगर बात की जाए तो नोनिया समाज है जिसमें पैंतीस फीसदी लोग गरीब हैं। वहीं इसके अलावा कहार, धानुक और मल्लाह समुदाय में चौंतीस फीसदी लोग गरीब हैं। तैंतीस फीसदी कुम्हार जाति में गरीब लोग हैं। वहीं उनतीस दशमलव सत्तासी फीसदी तेली में गरीब हैं और तैंतीस फीसदी जो है कानू में गरीबी है। गरीबी रेखा के तैंतीस फीसदी नीचे गुजर बसर कानू समाज कर रहा है, यानी उस समाज में तैंतीस फीसदी लोग गरीब हैं। वहीं अगर Bihar सरकार के सर्वे में कुल तिरसठ प्रतिशत आबादी पिछड़े और अत्यंत पिछड़ों की है। ऐसे सर्वे रिपोर्ट में जनरल से लेकर एससी तक सभी जातियों में बड़ी संख्या में गरीब पाए गए हैं, जिससे अब सवाल खड़ा हो गया है कि अब आरक्षण किस आधार पर देने की चर्चा होगी। वहीं हम आपको आगे की रिपोर्ट में ये भी बताने वाले हैं कि सरकार आरक्षण का दायरा बढ़ाने जा रही है और इसका BJP ने भी स्वागत किया है, यानी कि आर्थिक आधार पर सभी जातियों के लिए अब आरक्षण की बात Bihar के माननीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar कर रहे हैं और ये कदम की सराहना पूरे बिहारवासी कर रहे हैं। वहीं आपको अगर बात की जाए तो स्वर्णों में सबसे ज़्यादा जो है सो कास्ट में गरीबी सबसे ज़्यादा कम है। वहीं ये अगर आंकड़ा की अगर बात की जाए तो जैसे आप ये समझ लीजिए कि स्वर्णों में राजपूत, कायस्थ, ब्राह्मण, Bhumihar, इन चार जातियों को रखा गया है हिंदू में। मुसलमान की भी कई जातियां जो हैं वो स्वर्णों में आती है, लेकिन अगर हिंदू में स्वर्णों की बात की जाए तो ये राजपूत, ब्राह्मण, कायस्थ, कायस्थ का सबसे ज़्यादा मतलब आप कह सकते हैं कि कायस्थ में सबसे कम गरीबी है, मात्र लगभग चौदह प्रतिशत, तेरह दशमलव कुछ है। और ये ब्राह्मण, Bhumihar और राजपूत का जो आंकड़ा है इसमें एक से दो प्रतिशत का अंतर है। जैसे मान के चलिए कि चौबीस दशमलव कुछ प्रतिशत जो है वो राजपूत में है तो तेईस दशमलव कुछ प्रतिशत ब्राह्मण में है, उसी तरीके से Bhumihar में है, यानी एक से दो प्रतिशत का अंतर है, इसमें ज़्यादा प्रतिशत का अंतर नहीं है। वहीं सबसे बड़ी बात यह है कि दरअसल यादव जाति के साथ एक समस्या और भी आई है कि इसमें से साढ़े पाँच प्रतिशत यादव जाति के लोगों ने अपनी इनकम बताने से इनकार कर दिया। वहीं आपको बताते चले कि अगर Bihar की कुल आबादी की अगर बात की जाए तो चार दशमलव सैंतालीस प्रतिशत लोगों ने अपने इनकम के बारे में जानकारी देने से सरकार को साफ साफ मना कर दिया। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि हर जाति में जिस प्रकार से गरीबों की संख्या निकल के सामने आई है, और गरीबी का आंकड़ा भी आप जरा देख लीजिए कि जिनकी इनकम छः हज़ार से कम है उनको गरीबों की श्रेणी में रखा गया है, जिनकी इनकम छः हज़ार से ऊपर है उनको अमीरी की श्रेणी में रखा गया है। तो सबसे बड़ी बात तो यह है कि ये गरीबों के साथ एक भद्दा मजाक है। कम से कम पंद्रह हज़ार इनकम वालों को गरीबों की श्रेणी में रखा जाना चाहिए, क्योंकि आजकल बारह पंद्रह हज़ार में तो कुछ होता ही नहीं है। इतना सारा महंगाई बढ़ चुका है, चाहे वो गैस सिलेंडर, घरेलू गैस के दाम हो, या फिर सब्जी के दाम हो, या फिर राशन के दाम हो, या फिर घर बनाने का सामान हो, या कोई भी सामान, महंगाई आसमान छू रही है। लेकिन सरकार गरीबों के साथ भद्दा मजाक करने का प्रयास की है कि उस जिसकी इनकम छः हज़ार से कम है उसको गरीब बताया गया है, जिसकी इनकम छः हज़ार से ऊपर है उनको अमीरों की श्रेणी में रखा गया है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि Bihar में आप समझ करके चलिए कि चौवन प्रतिशत जो है वो मुसहर में गरीबी है। अगर इन सब जातियों की बात की जाए, कुशवाहा, कुर्मी, धानी, तो इस सब में अगर एवरेज की बात की जाए तो 35 प्रतिशत है। तो आखिर ये इतनी संख्या में Bihar में गरीबी है, तो ये सरकार का एक तरीके से Bihar वासियों की पूरी तरीके से पोल खुल चुकी है। कहा जाता है कि Bihar एक कृषि आधारित राज्य है, लेकिन कृषि करने वालों की संख्या भी आप जान लीजिए कि मात्र सात प्रतिशत बताई गई है। इससे काफ़ी बड़ी पोल खुली है। उसी तरीके से स्वर्णों को, जिनको जमींदार की श्रेणी में रखा जाता है, इसमें अगर लगभग अगर बात की जाए तो पच्चीस प्रतिशत जो है स्वर्ण गरीब है, यानी कि हर चार स्वर्ण में से एक स्वर्ण की इनकम छः हजार रुपये से कम है। ये आंकड़ा काफ़ी चौंका देने वाला है। वहीं चौदह प्रतिशत Bihar में सबसे ज़्यादा जिस यादव की जनसंख्या है, उसमें भी आपने समझ लिया कि पैंतीस प्रतिशत यादव की इनकम छः हजार से कम है। तो आप समझिए कि जिस यादवों का मसीहा होने का दावा, जिस पिछड़ों दलितों के मसीहा होने का दावा लालू प्रसाद यादव करते आ रहे थे, अब उनके छोटे भाई Nitish Kumar करते आ रहे हैं और लालू यादव के बेटे कह रहे हैं कि हम यादवों के मसीहा है। आखिर यादवों दलितों के इस मसीहा के तैंतीस साल के राज्य में इतनी ज़्यादा गरीबी क्यों बढ़ी? इसका सवाल आप लोगों को comment में सरकार से करना है। आप जो भी सवाल सरकार से करना चाहें, आप जो भी अपनी प्रतिक्रिया देना चाहें, कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आपके सवालों का, सुझावों का, आपकी प्रतिक्रियाओं का positive India तहे दिल से स्वागत करता है। जुड़े रहे हमारे साथ। हम आगे की रिपोर्ट में आपको ये भी बताने जा रहे हैं कि आखिर आरक्षण की जो बात हो रही है वो किन-किन जातियों को मिलने वाली है और उस रिपोर्ट को सुनकर पूरे बिहारवासी खुश हो जाएंगे। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.